दोस्तों, सबसे पहले आप मोबाइल की स्क्रीन पर देख लो, हमें आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर एक instant personal loan app से पूरे दो लाख रुपए तक का Instant Loan मिल रहा है। ये लोन कैसे मिला है और यहाँ पर हमें कोई भी इनकम प्रूफ देने की आवश्यकता नहीं है और Cibil स्कोर देने की भी आवश्यकता नहीं है। इस लोन को हम आगे लेकर दिखाने वाले हैं। तो अगर आपके पास भी दोस्तों आधार कार्ड और पैन कार्ड है, सिर्फ और सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड देना है, आपके पास भी आधार कार्ड पैन कार्ड है, तो आज मैं आपको इस ऐप से instant personal loan कैसे लेते हैं कंप्लीट तरीका बताने वाला हूँ। अब दोस्तों आधार कार्ड और पैन कार्ड से इंस्टेंट दो लाख रुपए तक का लोन लेने के लिए सबसे पहले दोस्तों आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट्स बॉक्स में लिंक मिलेगा। लिंक पर क्लिक करते ही प्ले स्टोर पर पहुंच जाएंगे। यहां पर आपको देखने को मिलेगी रिंग एप्लीकेशन, इसको इंस्टॉल कर लेना है और इंस्टॉल करने के बाद ओपन पर क्लिक करेंगे। और जैसे ही आप ओपन पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है। यहाँ पर आप देखेंगे आपको देखने को मिलेगा दोस्तों यहाँ पर एरो साइन, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद है इंस्टेंट कैश, पैंतीस हज़ार की क्रेडिट लाइन मिलेगी, लाइव अनलिमिटेड है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद बताया गया है कि यहाँ पर आपको पावर लोन मिलता है पाँच लाख रुपए तक का, आगे क्लिक करेंगे। और यहाँ पर आपको बताया गया है कि रिवॉर्ड्स एंड कैशबैक मिलेगा, गेट स्टार्टर पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों उसके बाद क्या होता है कि आपके सामने यहाँ पर ये वाला इंटरफेस आता है और यहाँ पर आपको बताया गया है कि भाई यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। तो आपका जो भी मोबाइल नंबर है अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डालेंगे, सबमिट पर क्लिक करेंगे। हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी ऑटोमेटिक फैच हो जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे। और उसके बाद दोस्तों हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है। अब यहाँ पर यूजर्स की डिटेल बोली गई है, तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले आपको अपना फर्स्ट नेम देना है, उसके बाद लास्ट नेम देंगे, उसके बाद फादर का नाम देंगे, उसके बाद ईमेल आईडी देंगे, उसके बाद आप यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ देंगे, उसके बाद आप जेंडर सेलेक्ट करेंगे, मेल है या फीमेल, उसके बाद मैरिटल स्टेटस आप सिंगल है या मैरिड है सेलेक्ट करेंगे। और उसके बाद आपको नीचे देखने को मिलेगी कंपनी कोड, प्रमोशन कोड। अगर आपके पास कोई कोड है तो यहाँ पर आप डाल सकते हैं, वरना इसको छोड़ देंगे। उसके बाद आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा yes I would like to receive notification WhatsApp. तो अगर आप WhatsApp पर नोटिफिकेशन चाहते हैं तो यहाँ पर आप टिक करेंगे, वरना आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। और प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपकी जो एप्लीकेशन है वो एक स्टेप आगे बढ़ जाती है। उसके बाद आप देखेंगे दोस्तों तो आपको कुछ इस तरीके से लिमिट देखने को मिलती है। और यहाँ पर बताया गया है कि न्यू ऑफर अलर्ट है और गेट अप टू दोस्तों दो लाख रुपए तक का लोन यहाँ पर आप देख भी सकते हो। बताया गया है कि पाँच मिनट के अंदर यहाँ पर हमें पूरे दो लाख रुपए तक का Instant Loan मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको सिंपल उसके बाद क्या करना है दोस्तों, आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे और आपके सामने यहाँ पर आपसे कुछ परमिशन पूछी जाती हैं, जैसे क्या एसएमएस की परमिशन, लोकेशन, फ़ोन की। तो इन परमिशन को दोस्तों अलाउ करेंगे, रीड एंड एक्सेप्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है परमिशन को अलाउ कर देना है, इस तरीके से आप परमिशन को अलाउ करेंगे। उसके बाद दोस्तों हमारे सामने यहाँ पर जो है डिजिटल लॉकर का जो है होम पेज आ जाता है। अब यहाँ पर बताया गया है कि हमें जो है अपना आधार कार्ड नंबर डालना है और उसके बाद यहाँ पर आपको जो है कैप्चा डालना है और कैप्चा डालने के बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद हमारे आधार कार्ड से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ डालेंगे एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों you are already registered with digital locker, तो हमारा पहले से डिजिटल लॉकर पर अकाउंट है, तो यहाँ पर हमें अपना छः अंकों का सिक्योरिटी पासवर्ड डालेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों डिजिटल लॉकर में हमें बता दिया गया है कि यहाँ पर हमारा आधार कार्ड और उसके साथ साथ पैन कार्ड का जो है वेरिफिकेशन हो रहा है। यहाँ पर हम अलाउ पर क्लिक करेंगे और जैसे ही अलाउ पर क्लिक करते हैं दोस्तों हमारी जो है यहाँ पर डिजिटल रूप से केवाईसी कंप्लीट हो जाती है। तो आप देखेंगे फिजिकल तौर पर हमने कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं दिया है। यहाँ पर देखने को मिलेगा fetching the document from digital locker, digi locker, your Aadhaar has been successfully verified. यहाँ पर वाइल यूजिंग दिस ऐप पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों हमें जो है एक सेल्फी लेनी है, तो यहाँ पर मैं एक सेल्फी लूँगा, कंटिन्यू पर क्लिक करूंगा। उसके बाद आप देखेंगे दोस्तों सेल्फी यहाँ पर आ चुकी है, प्रोसीड पर क्लिक करूंगा। उसके बाद दोस्तों हमारे सामने फिर से ये वाला इंटरफेस आ जाता है और यहाँ पर देखने को मिलेगा कंटिन्यू, मैं कंटिन्यू पर क्लिक करूंगा और जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ हमारे लिए जो भी बेस्ट ऑफर होता है वो निकल कर आ जाता है। अभी यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों तो हमारे लिए यहाँ पर सोलह हज़ार रुपये का ऑफर निकल कर आया है और बताया गया है दोस्तों यहाँ पर कि मंथली जो ई एम आई है पाँच हज़ार सात सौ अड़तीस रुपये की पड़ेगी और इस लोन को हम तीन महीने के लिए ले सकते हैं और rate of interest forty five percent per annum पड़ने वाला है। व्यू डिटेल पर क्लिक करके हम यहाँ पर डिटेल देख सकते हैं। बताया गया है कि टोटल जो फीस है वो ग्यारह सौ बत्तीस रुपये है और डिसबर्जल अमाउंट जो है वो चौदह हज़ार आठ सौ सड़सठ रुपये हमारे बैंक अकाउंट में जाएगा। तीन महीने तक के लिए लोन ले सकते हैं और जो हमारा इंटरेस्ट पड़ेगा वो बारह सौ बारह रुपये पड़ेगा और टोटल जो रिपेमेंट है वो सत्रह हज़ार दो सौ बारह रुपये पड़ेगा। इसको मैं क्लिक करूंगा, आगे आपको देखने को मिलता है यहाँ पर बैंक की डिटेल। यहाँ पर मैं चेंज बैंक पर क्लिक करके यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐड बैंक, तो यहाँ पर मैं ऐड बैंक पर क्लिक करके यहाँ पर जो है अपने बैंक को ऐड कर सकता हूँ। आईएफएससी कोड डालकर, बैंक अकाउंट नंबर डालकर, कंफर्म अकाउंट नंबर डालकर, अकाउंट होल्डर नाम डालकर, उसके बाद अकाउंट मेरा सेविंग है या करंट है ये डालकर अपना जो है यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट ऐड करूंगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे एक टिक लगाना है और टिक लगाने के बाद जैसे ही मैं ट्रांसफर पर क्लिक करता हूँ ये पैसे मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएंगे। तो दोस्तों इतना आसान है आधार कार्ड और पैन कार्ड से यहाँ पर लोन लेना। अब ये ऐप कौन सी होने वाली है, तो जैसे कि मैंने आपको बताया इस ऐप का नाम रिंग है। अब आप सोच रहे होंगे कि यार यहाँ पर ब्याज बहुत ज़्यादा पड़ रहा है फोर्टी फाइव परसेंट। तो दोस्तों यहाँ पर ब्याज इसलिए ज़्यादा बढ़ रहा है क्योंकि देखो यहाँ पर ना तो आपका Cibil स्कोर पूछा गया और ना ही यहाँ पर दोस्तों आपसे जो है आपकी इनकम पूछी गई। आपके आधार कार्ड और आपके पैन कार्ड के बेसिस पर यहाँ पर आपको लोन मिला है। तो यहाँ पर आपको ठीक है, जहाँ पर अगर कहीं अलग आप लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं वहाँ पर आपको लोन नहीं मिलता है, यहाँ पर तब भी आपको लोन मिलता है। तो यहाँ पर आपको दो तरीके के लोन मिलते हैं, यहाँ पर एक पावर लोन है और यहाँ पर एक बेसिक लोन मिलता है, ठीक है। तो पावर लोन जो, जो है वो आपको तीन महीने, छः महीने, सात महीने तक के लिए मिलता है, जो कि मैक्सिमम आप जो है यहाँ पर पाँच लाख रुपए तक का भी ले सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है यहाँ पर आकर लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा तरीका है। आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।